Hello students, good morning. पिछले कुछ समय से हम अपने practical B S C part three के practical का पेपर को कवर कर रहे हैं और इसी क्रम में हमने देखा था कुछ म्यूज़ियम स्पेसिमेंस का हम अध्ययन करते रहे हैं। अब आज जो हम स्पेसिमेंस देख रहे हैं जिनके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ वो भी सुपर क्लास पिसेस के हैं म्यूज़ियम स्पेसिमेंस। और जो फ़िश हम ले रहे हैं वो क्लैरियस है, एंगुला और हिप्पोकैम्पस है। ये तीनों ही क्लास ऑस्टिकथाइस की हैं। जैसा कि विदित है, ऑस्टिकथाइस में जो फ़िश होती हैं उनका कंकाल हड्डियों से या बोन्स से निर्मित होता है। सर्वप्रथम हम बात करते हैं क्लैरियस की। क्लैरियस का अगर वर्गीकरण देखें तो phylum Chordata, group Craniata, sub phylum Vertebrata, division Gnathostomata, super class Pisces, class Osteichthyes, sub class Actinopterygii, super order Teleostei, order Cypriniformes और जीनस है क्लैरियस। ये मछली लगभग 40 से 50 सेंटीमीटर लंबी होती है और ईल के समान ही दिखती है। लेटरल्स पे, पार्श्वों पे ये चपटी होती है और ग्रे कलर की होती है। ये अलवणीय जल की मछली है जो भारतीय तालाबों और ताल तालों में भी मिलती है। देह पर शल्कों का अभाव होता है, इसलिए इसकी त्वचा जो है वो चिकनी होती है। डोर्सोवेंट्रल दिशा में चपटे शीर्ष पर अग्रस्थ चौड़ा माउथ होता है, मुख होता है और लेटरल आईज होती हैं। डोर्सोलेटरल नेजल अपर्चर्स होते हैं, नासा छिद्र होते हैं जो पेयर्ड होते हैं। इसके अलावा शीर्ष पर स्पर्शग्राही पार्श्व स्पर्शकों अर्थात बार्बल्स की चार जोड़ियां भी पाई जाती हैं। इनमें संयुक्त पेक्टोरल और पेल्विक यानी कि अंश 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 और श्रोणि पंख तथा असंयुक्त मध्य स्थित पृष्ठ गुद और पुच्छ पंख पाए जाते हैं। कोमल पुच्छ पंख धड़ की पूरी लंबाई पे फैला रहता है। ये फिश जो है इसमें पेक्टोरल फिन में कांटे या पंजेंट स्पाइंस पाए जाते हैं। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है और काफ़ी भोजन के रूप में इसका सेवन किया जाता है, तो क्लैरियस का अपना अलग ही आर्थिक महत्व है। अगली जो फिश हम ले रहे हैं वो है एंगुला या ईल। एंगुला का अगर हम वर्गीकरण देखें तो ये फाइलम कॉर्डेटा का सदस्य है, group Craniata, sub phylum Vertebrata, division Gnathostomata, super class Pisces, class Osteichthyes, Sub class Actinopterygii, super order Teleostei और ऑर्डर इसका एंगुलीफॉर्मिस है। इसकी विशेषता यह है कि इसमें शल्क जो है वो अवशेषी या वेस्टिजियल या अनुपस्थित होते हैं और एयर सैक जो है, एयर ब्लैडर जो है वो नलिका सहित होता है। डोर्सल और एनाल फिन जो हैं वो लंबे और कंटिन्यूस होते हैं। तो इसके हम कैरेक्टर्स देखें तो ये पाएँगे कि ये अमेरिका में विशेष रूप से पाई जाती है, झीलों, तालाबों और नदियों में। भारत में भी इसकी कुछ प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जैसे एंगुला बेंगालेरिसिस, ये भारत में पाई जाने वाली प्रजाति है। सांप के समान इसकी देह दिखाई पड़ती है, हरे पीले रंग की होती है और लेंथ इसकी लगभग एक मीटर तक होती है। जैसा कि मैं बता चुकी हूँ, त्वचा चिकनी होती है और स्के, स्केल्स या शल्क जो होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं या फिर त्वचा में बिल्कुल धंसे रहते हैं। इस फिश में संयुक्त पंखों में से पेक्टोरल फिन छोटे होते हैं और पेल्विक फिन नहीं होते। असंयुक्त डोर्सल और एनाल और कॉडल फिन परस्पर संकेतित होते हैं, समेकित होते हैं, फ्यूज्ड होते हैं। पंखों में फिन रेस पाई जाती हैं। एयर ब्लैडर पाया जाता है, जिसके कारण ये कई घंटों तक जल के बाहर दलदल में भी रह सकती है। एंगुला में जो विशेषता है वो है कि ये मछली प्रजनन के लिए बड़ी दूर तक माइग्रेट करती है और बर्थ के बाद एडल्ट्स जो हैं वो मर जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है। तो प्रजनन हेतु ये माइग्रेशन के लिए विशिष्ट रूप से जानी जाती है। वयस्क नदी छोड़कर अटलांटिक ओशन में हज़ारों किलोमीटर का प्रवास कर अंत में ये वेस्ट इंडीज़ टापुओं के निकट समुद्र में प्रजनन करते हैं। इस प्रयास में अनेक बार इन्हें लैंड पर भी यात्रा करनी पड़ती है, क्योंकि ये सक्षम है काफ़ी टाइम तक दलदल जैसी जगहों में रहने में। और प्रजनन के बाद एडल्ट्स जो हैं उनकी मृत्यु हो जाती है। ईल के जो तरुण हैं, यंग हैं, जिन्हें लेप्टोसिफेलाई कहते हैं, लगभग बहुत छोटे होते हैं, पाँच सेंटीमीटर लंबे होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं और लीफ लाइक दिखते हैं, प्लेजिक ऊपर तैरते रहते हैं। लगभग तीन साल समुद्र में रहने के बाद तटीय क्षेत्रों में इनका रूपांतरण शिशु ईल, जिसे एल्वर्स कहते हैं या ग्लास ईल कहते हैं, उसमें हो जाता है। तत्पश्चात एल्वर ठीक वहीं पुरानी अलवणीय जल में वासस्थान में वापस लौट जाते हैं और इस यात्रा में इन्हें भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ईल में कुछ विशिष्ट होता है विद्युत ईल तथा इनमें विद्युत अंग इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होते हैं जो 300 वोल्ट तक का इलेक्ट्रिक शॉक दे सकते हैं। अब इसी क्रम में जो हम अगला एनिमल ले रहे हैं वो है हमारा हिप्पोकैम्पस या समुद्री घोड़ा। समुद्री घोड़े का वर्गीकरण अगर हम देखें तो ये भी फाइलम कॉर्डेटा है, ग्रुप क्रेनिएटा में है, सब फाइलम वर्टिब्रेटा, ग्रुप नैथोस्टोमेटा और पिसेस सुपर क्लास या सीरीज पिसेस है, क्लास ऑस्टिकथाइज है, सब क्लास एक्टिनोप्टेरिगाई है और सुपर ऑर्डर इसका टीलियोस्टियाई है। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इसमें विशेषता होती है इसमें पाया जाने वाला ब्रूड पाउच और प्रीहेंसाइल टेल। जैसा आपको दिख रहा है ब्रूड पाउच भी स्पष्ट है और प्रीहेंसाइल टेल भी है और स्नाउट इसमें पाया जाता है। तो इसमें देह पर रक्षात्मक शलक या अस्थिल वलय पाए जाते हैं। स्नाउट जो है वो लंबा होता है और सक्टोरियल माउथ इस पे होता है। स्विम ब्लैडर बंद प्रकार का होता है। ये समुद्री मछली है जो सामान्य रूप से इंडियन ओशन में पाई जाती है तथा अटलांटिक ओशन के तट के निकट पैंदे में भी ये मिलती है। इसका बॉडी जो है वो अत्यंत विभेदित होता है तथा चौड़े ढाल रूपी बोनी स्केल्स द्वारा यह ढकी रहती है। इसकी कई जातियां ज्ञात हैं जो अलग अलग समुद्रों में पाई जाती हैं और लंबाई इसकी ज़्यादा नहीं होती है, लगभग 10 सेंटीमीटर तक लंबा होता है। अग्रभाग में सिर एक दंतहीन स्नाउट के रूप में होता है जो घोड़े के सिर के समान प्रतीत होता है, इसीलिए इसको सी हॉर्स या समुद्री घोड़े का नाम दिया जाता है। संयुक्त पंखों में से पहली जोड़ी पेक्टोरल फिन बहुत छोटे होते हैं, दूसरी जोड़ी पेल्विक फिन अनुपस्थित होते हैं। एक छोटा डोर्सल फिन पाया जाता है, शेष अर्थात पुच्छ और एनाल फिन्स जो हैं उनका पूर्णतः अभाव होता है। टेल जैसा मैं बता चुकी हूँ प्रीहेंसाइल हुक के समान प्रतीत होती है, जिसकी सहायता से किसी समुद्री भाग में आ, समुद्री जो भी कोई सबस्ट्रेटम है या घास है उसमें लगा रहता है। नर में एक ब्रूड पाउच होती है जो श्रोणी अर्थात पेल्विक पंखों के विभेदन से बनती है। इसमें निषेचित अंडों का भ्रूणीय विकास होता है तथा शिशु धानी या ब्रूड पाउच में पूर्ण विकसित बच्चे अंडे से निकलते हैं। तो ये था हमारा हिप्पोकैम्पस। आपको जैसा मैं बता चुकी हूँ, आपको इन सब का भी डायग्राम तैयार करना है जैसा आपने रिकॉर्ड में करना है। बाकी एनिमल्स के बारे में हम अगले लेक्चर में अपना कंटिन्यू करेंगे। Thank you, धन्यवाद।